प्रिय छात्रों नमस्कार। तो दोस्तों आज हम लोग चालू करेंगे Prashnavali 1g। तो आइए हम लोग कुछ इसमें उदाहरण देखते हैं, यानी उदाहरण के तौर पर हम लोग सवालों को कैसे सॉल्व करते हैं, कुछ ऐसे उदाहरण देखेंगे हम लोग। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो कुछ दिन से मेरी तबीयत ख़राब चल रही थी, जिसके कारण वीडियो नहीं आ पा रहा था। तो अब वीडियो रेगुलर आएगी, क्या होगा कि जल्द ही चैनल में सम्मिलित हो जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग Prashnavali 1g। अब देखिए दोस्तों, करणियों को क्या किए हम लोग, करणियों का पढ़ चुके हैं जोड़ और घटाना। अब पढ़ेंगे हम लोग करणियों का गुणा और भाग। तो करणियों का गुणा और भाग कैसे होता है मैं आप लोगों को बता दूं पहले कुछ उदाहरण। मान लीजिए उदाहरण में हम ले रहे हैं करणी में यक्स और करणी में वाई। अब देखिए क्या है हम लोग का करणी का घात सेम सेम है, इस पर कितना घात है हम लोगों का, कुछ भी नहीं है तो दो दो है। अगर कुछ भी नहीं दिया रहता है तो कितना कितना घात रहता है, दो दो, यानी कितना हो जाएगा हम लोग का अंडर रूट का अंडर रूट में गुणा हो जाएगा यक्स वाई। अंडर रूट में कितना हो गया हम लोग का एक्स वाई। ये किसका हल हो, ये क्या हो गया हम लोग का हल हो गया ये। अगर इसी में मैं कह दूं आप लोगों को कि एक करणी में एक्स है और ये कितना है तीन करणी में वाई है, तो ये क्या होगा हम लोग का, ये गुणा नहीं हो सकता। क्यों गुणा नहीं हो सकता, क्योंकि करणी का घात हम लोग का सेम सेम नहीं है। करणी का घात क्या हम लोग का सेम सेम नहीं है, यहाँ तो दो कुछ भी नहीं रहता है तो दो है, दो रहता है और यहाँ तीन है। तो जब ये सेम सेम रहेगा तभी क्या होगा हम लोग का गुणा होगा और तभी क्या होगा हम लोग का भाग होगा। लेकिन जब ये सेम सेम नहीं रहेगा तो हम लोग का वैसे ही लिख सकते हैं, या कुछ आगे चलकर हम लोग पढ़ेंगे ऐसी विधि जो क्या होगा हम लोग का कि गुणा कर सकते हैं करणियों का घात सेम करके। तो ये समझ में आ गई। अगर मान जाइए हम लोग का क्या है, एक और उदाहरण ले लेते हैं। तीन करणी में छः है, करणी के घात तीन है, और एक, एक और भी है हम लोग का, मान जाइए तीन करणी में सात है, यानी करणी का घात तीन है, करणी का घात तीन है और ये छः और सात है, तो ये क्या हो जाएगा गुणा होगा तो हम लोगों का तीन करणी, तो ये तो लिखा जाएगा करणी का घात तीन और छः सात कितना हो जाएगा हम लोग का बयालीस। ये क्या हो गया हम लोगों का आंसर हो गया। एक और उदाहरण देख लेते हैं हम लोग। मान लीजिए चार करणी में छः है और यहाँ कुछ भी नहीं है, फिर यहाँ कितना हम लोगों का पाँच करणी में सात है और यहाँ कुछ भी नहीं है। तो जब यहाँ कुछ भी नहीं रहता है तो सेम सेम रहता है हम लोगों का, और सेम सेम जब रहता है तभी क्या होता है हम लोगों का करणी का गुणा होता है और भाग होता है। देखिए कुछ भी नहीं रहता है तो दो रहता है, यहाँ भी कुछ भी नहीं है तो दो ही रहेगा। अब यानी करणी का घात सेम सेम है तो करणी का बाहर का बाहर गुणा हो जाएगा, करणी के अंदर का अंदर गुणा हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा हम लोगों का चार पाँचे बीस, और ये कितना करणी छः सात कितना हो जाएगा, बयालीस। ये क्या हो गया हम लोगों का आंसर हो गया। तो ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो आइए इसमें हम लोग कुछ सवाल करते हैं। अब देखिए हम लोग का इसमें पहला सवाल, तो पहला सवाल क्या है हम लोग का करणी का घात सेम सेम है। जब करणी का घात सेम सेम रहता है तभी क्या होता है हम लोग का गुणा होता है और भाग होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हम लोग का करणी का घात सेम सेम है, आगे का आगे गुणा हो जाएगा अंडर रूट का अंडर रूट में, यानी तीन दूना कितना हो जाएगा छः, और करणी का घात सेम वैसा ही रहेगा और अंडर रूट का अंडर रूट में तीन दूना कितना हो जाएगा छः। ये क्या हो गया हम लोगों का आंसर हो गया। अब देखिए इसको कैसे गुणा करेंगे, तो सेम वही प्रक्रिया रहेगा हम लोगों का कि करणी का घात कितना है तीन तीन है, यानी सेम सेम है, तो सेम सेम रहता है तो एक लिख देते हैं, यानी अंडर रूट लिख देंगे वैसा ही, और करणी का घात भी, और अंडर रूट का अंडर रूट में गुणा कर देंगे। बाहर तो कुछ है ही नहीं है कि गुणा करें अंक अंक में, तो दो चौका आठ हो जाएगा हम लोगों का। और क्या होगा आठ का घनमूल क्या होता है, तीन घात रहता है तो घनमूल निकालते हैं, अगर कुछ भी नहीं रहता है तो वर्गमूल निकालते हैं, यानी आठ का घनमूल कितना हो जाएगा हम लोगों का दो। ये क्या हो जाएगा दो हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अगर ये आपको नहीं समझ में आया है तो इसे डिटेल में मैं बता दे रहा हूँ। तीन करणी में आठ को क्या लिख सकते हैं हम लोग, दो गुड़ते दो गुड़ते दो, यानी दो दूना चार दूना के आठ। तीन घात है तो तीन जोड़ा लगाते हैं तो तीन जोड़ा का एक बाहर निकलेगा, यानी दो बाहर निकल जाएगा, यानी दो क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसको इसको भी सेम वैसा ही करेंगे, यानी करणी का घात सेम है तो क्या करेंगे हम लोग, एक करणी का घात लिख देंगे, यानी करणी घात लिख देंगे छः, और बारह अंडर रूट का अंडर रूट में गुणा कर देंगे, छः का बारह में करेंगे बारह छः कितना होता है बहत्तर। ये क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर हो जाएगा। वीडियो समझ में आ रहा है तो लाइक ठोके, अगर नहीं समझ में आ रहा तो डिसलाइक ठोके। अब देखिए अब तो हम लोगों का आ रहा था कि करणी के घात सेम सेम रहती थी, लेकिन अब क्या आएगा हम लोग का करणी का घात सेम भी रहेगा या सेम नहीं भी रहेगा, तभी क्या होगा हम लोग का हल हो जाएगा। अब देखिए करणी का घात सेम सेम नहीं रहता है तो कैसे हल करते हैं उसे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इसमें। अब देखिए यहाँ कुछ भी नहीं रहता है तो दो रहता है, और यहाँ कितना है हम लोग का चार, दो और चार का लौसा कितना हो जाएगा हम लोग का एलसीएम कितना हो जाएगा तो चार ही होगा। दो और चार का एलसीएम कितना होगा हम लोग का चार होगा। अब क्या कर देंगे चार लिख देंगे चार करणी में। अब देखिए ये यहाँ क्या लिख दिए हम लोग चार लिख दिए, जहाँ कुछ भी नहीं था वहाँ चार लिख दिए, और चार में दो से भाग देंगे तो कितना होगा हम लोगों का दो होगा, और दो क्या होगा इस पर वर्ग हो जाएगा, दो क्या होगा हम लोग का वर्ग। अब देखिए गुड़ते कितना हो गया हम लोगों का, ये चार करणी में छः है, यानी चार की जगह ये तो पहले ही से चार है, यानी वैसा ही रहेगा ये सेम सेम। अब देखिए सेम सेम हो गया हम लोगों का, कैसे होता है ये एक बार और समझ लीजिए। देखिए यहाँ कुछ भी नहीं है तो दो है और यहाँ चार है, पहले ही से दिया है, तो दो चार का लसा कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब चार क्या करते हैं हम लोग, जहाँ नहीं रहता है वहाँ लिखते हैं और क्या करते हैं वहाँ लिख कर वहाँ की घात देखते हैं पहले कितना, अब यहाँ घात कितना है हम लोग का, पहले से कितना था दो, लेकिन अब कितना हो गया है चार। तो दो से क्या करेंगे, चार में भाग देंगे तो कितना होगा, दो बार जाएगा, और दो क्या होगा, तीन का वर्ग हो जाएगा। और ये चार तो पहले ही से था, यानी चार ये इसको तो वैसा ही रहने देंगे। अब ये कितना हो जाएगा हम लोगों का, करणी का घात सेम हो गई तो चार करणी में लिख लेंगे, यानी करणी घात चार और अंडर रूट का अंडर रूट में तीन का स्क्वायर इंटू छः। अब ये कितना हो जाएगा हम लोगों का, तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ गुणते छः, यानी कितना हो जाएगा नौ छः का चौवन। ये क्या हो जाएगा हम लोगों का, आंसर हो जाएगा। अब देखिए ये भी वैसा ही करना है, सेम टू सेम एकदम सेम प्रक्रिया, यानी यहाँ तीन है यहाँ छः है, सेम यानी करणी की घात सेम सेम नहीं है, तो पहले एक बराबर बनाएंगे। एक बराबर बनाने के लिए क्या करते हैं हम लोग, तीन छः का लस, तीन छः का लस कितना होगा हम लोगों का, तो छः ही होगा। तीन छः का लस निकालेंगे इस तरह हम लोग, तो कितना होगा, दो से कटाएंगे तो छः होगा यानी लस। अब देखिए जहाँ तीन रहता है वहाँ क्या लिखते हैं हम लोग, छः, और तीन से भाग देते हैं छः में, तो कितने बार जाएगा, दो बार, और दो बार जाएगा तो ये दो के ऊपर क्या लग जाएगा, दो घात, जितना बार जाता है भाग देने पर। यानी देखिए छः क्या करेंगे, तीन की जगह पर लिखेंगे, तीन से छः में भाग देंगे, कितने बार जाएगा, दो बार, जितने बार जाएगा वो, वो क्या करेंगे, इस पर लगा देंगे पावर में इंटू, ये क्या है, वो तो सेम सेम रहेगा, यानी छः करणी में नौ। अब ये क्या हो जाएगा, करणी का घात सेम सेम हो गई, यानी छः करणी लिखा जाएगा। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, और ये कितना नौ, अंडर रूट का अंडर रूट में गुणा हो गया, यानी कितना हो जाएगा, चार नावा छत्तीस। अब क्या होगा हम लोगों का, अब क्या होगा, छत्तीस का वर्गमूल निकाल देंगे। तो छत्तीस का वर्गमूल कैसे निकालते हैं हम लोग, देखिए वर्गमूल माने नहीं जानते होंगे करणी का वर्गमूल कैसे निकालते हैं, तो मैं सिंपल ही से बता दे रहा हूँ एक बार। छत्तीस को क्या लिख सकते हैं हम लोग, छः का स्क्वायर, और क्या क्या है हम लोगों का, चार करणी में, ये तो ऐसा ही रहेगा, छत्तीस को बस लिख दिए छः का स्क्वायर। अब देखिए ये चार घात है तो ये क्या हो जाता है हम लोग का, करणी का मतलब होता है ये तो सेम वैसा ही रहेगा। करणी का मतलब होता है एक बटा चार, यहाँ तीन रहेगा तो क्या हो जाएगा एक बटा तीन, यहाँ कुछ भी नहीं रहेगा तो एक बटा कितना हो जाएगा दो, क्योंकि मैं शुरू में बताया हूँ आप लोगों को कि यहाँ कुछ भी नहीं रहता है तो क्या रहता है दो, अगर कुछ भी नहीं रहेगा तो क्या कर देंगे एक बटा दो, अगर रहेगा तो कितना हो जाएगा उतना हो जाएगा एक बटा चार, तीन रहेगा तो एक बटा तीन। अब क्या होगा इस इसको ये घात से घात क्या होगा, पावर का पावर हम लोगों का क्या होता है गुणा होता है, यानी कितना हो जाएगा दुए का में, अगर नहीं कटाएंगे तो कितना होगा दुए का में दो बटे चार, फिर कटा देंगे तो कितना हो जाएगा छः पर पावर वन बाई टू, दो से कटाएंगे तो दुए का में दो, दो दूना के चार, यानी एक बटा दो का मान कितना होता है अंडर रूट, एक बटा दो का मान कितना होता है अंडर रूट। ये क्या हो गया हम लोग का अंडर रूट में सिक्स आंसर हो गया। अब देखिए सवाल नंबर छठवा, सवाल नंबर छठवा क्या है हम लोगों का कि ये इसमें भाग आ गया। हम पढ़ रहे थे क्या, हम पढ़ रहे थे गुणा, और अब क्या आ गया भाग। तो भाग कैसे करते हैं तो ध्यान दीजिएगा। भाग चाहे गुणा कब होता है जब उसकी घात सेम सेम हो। जब घात सेम सेम रहेगा तो क्या करते हैं हम लोग एक घात उतार लेते हैं, और गुणा रहता है तो गुणा कर देते हैं, भाग रहता है तो भाग। तब भाग माने क्या होता है हम लोगों का बाटा, यानी अठारह में कितना से भाग दे देंगे नौ, नौ से, यानी नौ से भाग देंगे अठारह में तो कितना बार चला जाएगा हम लोगों का, ये तो करणी के घात सेम वैसा ही लिखा जाएगी, नौ दूना कितना होता है अठारह, ये क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अब देखिए सवाल नंबर सातवां, सातवां क्या है हम लोग का भाग देना है इतने में इतना से, तो कैसे भाग दिया जाता है। भाग माने क्या होता है हम लोग का बाटा, भाग माने आप कहेंगे कि भाग माने तो भाग देना होता है, लेकिन आप बाटा बता रहे हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं कि भाग कितने प्रकार का होता है, तो पांच प्रकार का। एक ये भाग होता है भाग का चिन्ह, एक क्या होता है प्रतिशत होता है, एक क्या होता है हम लोगों का बाटा होता है, एक का होता है ये, और क्या होता है हम लोगों का संबंध होता है एक। ये क्या हम लोगों का भाग का चिन्ह है, ये प्रतिशत नहीं होता है, ये गलत है। यही क्या होता है हम लोगों का भाग का चिन्ह होता है। अब इसमें से हम किसी को ये भाग का चिन्ह है कि ये टेढ़ा रहता है, यहाँ सोच नहीं रहेगा, यानी ये क्या रहेगा इस तरह रहेगा, यानी टेढ़ा रहता है। तो इसमें से हम कोई भी लगा सकते हैं किसी के बदले में। अब क्या करेंगे हम लोग, देखिए भाग माने क्या होता है बाटा, यानी दो बाटा तीन, चार करणी में पाँच। भाग माने क्या हम लोग का बाटा, तीन बाटा दो, और ये कितना चार करणी में छः। अब ये कितना हो जाएगा हम लोगों का कि इसका इसमें गुणा हो जाता है और इसका इसमें, जब दो दो ऊपर, दो दो ऊपर, दो ऊपर आएगा दो नीचे रहेगा, तब जब दो ऊपर आता है दो नीचे रहता है तब क्या होता है, बीच का बीच में गुणा और ऊपर का ऊपर गुणा, ऊपर का नीचे गुणा और बीच का बीच में, यानी दो दूना कितना हो जाएगा चार और ये तितली कितना हो जाएगा नौ। अब देखिए अंडर रूट की घात कितना है, सेम सेम है तो अंडर रूट की घात लिख देंगे। अब क्या कर देंगे पाँच बटा छः, ये क्या हो जाएगा हम लोगों का भाग में क्या करते हैं कि भाग चाहे गुणा में अंडर रूट की घात सेम सेम रहनी चाहिए तो सेम सेम लिख देते हैं। जब सेम सेम रहता है तो लिख देते हैं एक, और क्या करते हैं गुणा रहता है तो अंदर का अंदर गुणा करा देते हैं और भाग रहता है तो क्या कर देते हैं बट्टा में लिख देते हैं। यही क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें क्या करेंगे हम लोग सवाल नंबर आठवां में तो गुणा करना है करणियों का, तो कई करणियों का कैसे गुणा करते हैं, जब उनकी कर्ण की घात सेम सेम होता है तभी अंडर रूट का अंडर रूट में गुणा होता है। तो सेम सेम तो है नहीं है हम लोग का, तो क्या करते हैं जब सेम सेम नहीं रहता है तो यहाँ कुछ भी नहीं है तो दो है दो, और यहाँ कितना है तीन है, और यहाँ कितना है चार। जहाँ कुछ भी नहीं रहता है करणी के ऊपर वहाँ कितना रहता है हम लोगों का, वहाँ रहता है हम लोगों का दो। तो अब देखिए दो तीन चार का एलसीएम कितना हो जाएगा हम लोग का, दो तीन चार का एलसीएम होता है बारह। इस तरह निकाल लेंगे तो बारह ही आएगा हम लोग का। अब क्या करेंगे कि दो की जगह पर दो कहाँ है हम लोग के, यहाँ है दो, तो करणी की करणी की आगे दो नहीं लिखाता है, तो यानी क्या करेंगे दो की जगह पर बारह लिखेंगे, बारह करणी में। अब देखिए दो की जगह पर बारह लिख दिए, अब क्या करेंगे दो से भाग देंगे बारह में, तो कितने बार जाएगा हम लोग का छः बार। अब क्या कर देंगे दो से बारह में भाग देंगे तो छः बार जाएगा, और दो पर क्या लगा देंगे छः घात, जितने बार जाता है उतना पावर में लगा देते हैं गुड़ते। अब तीन की जगह पर क्या लिखेंगे हम लोग बारह। अब देखिए तीन, ये इस घात वाली घात से क्या करते हैं भाग देते हैं बारह में, तो तीन से बारह में भाग देंगे तो चार बार जाएगा, और चार क्या होगा इसके पावर में लग जाएगा गुड़ते। अब देखिए चार की जगह पर क्या लिखेंगे बारह करणी में। अब देखिए चार से भाग देंगे बारह में तो कितने बार जाएगा हम लोगों का चार बार, तीन बार जाएगा। चार से बारह में भाग देंगे तो कितने बार जाएगा तीन बार, और तीन क्या होगा इस चार के पावर में लग जाएगा, यानी चार पर पावर कितना हो जाएगा तीन। ये क्या है हम लोग का रफ कार्य है, तो इधर का हमें हल करना है। तो अब क्या हो गया करणी का घात सेम सेम हो गया, यानी बारह करणी में कितना हो जाएगा दो पर पावर छः गुड़ते तीन पर पावर चार गुड़ते चार पर पावर तीन।
अब देखिए क्या कर देंगे, बारह करणी में दो पर पावर छः का मतलब क्या है कि दो का छः बार गुणा, दो गुड़ते दो गुड़ते दो गुड़ते दो गुड़ते दो। अब तीन पर पावर चार का मतलब कितना है कि तीन का चार बार गुणा, जितना घात रहता है उतना बार गुणा होता है हम लोगों का, यानी चार गुड़ते चार गुड़ते चार। अब देखिए क्या करेंगे, एक बार और इसे तूर देंगे, यानी छोटा पार्ट कर देंगे, बाकी सब ये वैसा ही लिखा जाएगा, दो गुड़ते दो गुड़ते दो गुड़ते दो गुड़ते दो, ये ये भी वैसा ही लिखा जाएगा, तीन गुड़ते तीन गुड़ते तीन गुड़ते तीन। चार को क्या लिख सकते हैं, दो गुड़ते दो, इस भी ये इस चार को भी क्या लिख सकते हैं, दो गुड़ते दो, और इस चार को भी लिख सकते हैं दो बार गुणा के रूप में। अब देखिए कितना हो गया हम लोगों का, दो कितने बार हो गए, यहाँ छः बार है और यहाँ भी छः बार, यानी दो पर पावर क्या लिख देंगे बारह, और यहाँ कितना है तीन, हम लोगों का चार बार है तो तीन पर पावर लिख देंगे चार। इसकी घात कितना हम लोग का, करणी की घात बारह। अब ये कितना हो जाएगा हम लोग का दो पर पावर बारह। मैं बताया हूँ आप लोगों को क्या होता है कि यहाँ बारह रहता है तो उसका मतलब होता है एक बटा बारह, अगर यहाँ चार रहेगा तो उसका मतलब है कि एक बटा चार गुड़ते तीन पर पावर कितना चार, और इस पर भी घात लगा देंगे कितना हम लोग एक बटा बारह। अब देखिए कितना हो जाएगा, बारह से तो बारह कट जाएगा, क्या होगा हम लोग का दो पर पावर एक, तो दो पर पावर एक का मतलब होता है दो। अब देखिए घात से घात क्या कर देंगे, कटा देंगे, यानी चार तीन कितना हो जाएगा बारह, तीन पर पावर कितना है एक बटा तीन, तीन पर पावर एक बटा तीन, एक बटा तीन का मतलब कितना होता है हम लोग का कि दो गुड़ते एक बटा तीन का मतलब होता है करणी में तीन, यानी ये क्या हो जाएगा करणी का घात तीन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा अंडर रूट में थ्री। यही क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्या करेंगे हम लोग कि पहले इसको हल करेंगे, हल करके क्या करेंगे फिर भाग देंगे हम लोग। तो क्या करेंगे इसको पहले रफ कार्य पर कर लेते हैं, करणी में तीन इंटू दो करणी में यानी तीन है, तीन करणी में दो को पहले हल करेंगे रफ पर। यहाँ कुछ भी नहीं रहता है तो दो रहता है, दो और तीन का एलसीएम कितना होगा हम लोग का, दो और तीन का लसा हो जाएगा हम लोगों का एलसीएम हो जाएगा छः। अब क्या करेंगे हम लोग, जहाँ कुछ भी नहीं रहता है उसकी जगह पर लिखते हैं हम लोग जो इतना एलसीएम आया रहता है उतना। और क्या करते हैं कि यहाँ कुछ भी नहीं रहता है तो दो रहता है, यानी इस दो से क्या करेंगे छः में भाग देंगे तो कितना बार जाएगा हम लोग का तीन बार। तो क्या होगा हम लोग का तीन एक पहले ही से तीन पर पावर कितना हो जाएगा तीन, जितने बार भाग जाता है देने के बाद उतना पावर में लग जाता है गुड़ते। यहाँ कितना रखाएगा हम लोग का छः। अब देखिए यहाँ तीन है तो तीन से भाग देंगे छः में तो कितने बार जाएगा हम लोगों का दो बार, तो दो के पावर कितना हो जाएगा हम लोग का दो, ये तो दो वैसे ही उतरा गया और जितना भाग दिए हैं उतना आया वो पावर में लग गया। अब ये कितना हो जाएगा छः करणी में तीन का वर्ग कितना होता है, तीन का घन कितना होता है, तितली का नतरी सत्ताईस, और ये दुगुना कितना होता है चार, सत्ताईस चौका कितना होता है हम लोगों का, सत्ताईस चौका होता है इक्यासी, सत्ताईस चौका कितना, सत्ताईस तीन इक्यासी होता है, सॉरी सत्ताईस चौका कितना होता है चार सत्ते अट्ठाईस, हासिल दो, चार दूना का आठ दो दस, एक सौ आठ। अब क्या करेंगे हम लोग कि इतने की जगह पर पूरा इतना मान लिखेंगे हम लोग। अब देखिए भाग दे रहे हैं तो छः करणी में बारह है, भागे कितना आया है मान हम लोग का इतने का दोनों का हल करने पर छः करणी में एक सौ आठ। अब क्या करेंगे, जब करणी की घात सेम सेम रहती है तो वो लिख देते हैं और भाग रहता है तो भाग कर देते हैं, यानी बारह बटा में कितना हो जाएगा, भाग माने बटा होता है एक सौ आठ। तो क्या कर देंगे हम लोग, इसे अब कटाएंगे तो बारह नामा कितना होता है हम लोग का, बारह से कटा देंगे तो बारह का में बारह, बारह नामा कितना होता है एक सौ आठ, यानी छः और ये कितना हो गया एक बटा नौ। इसे क्या लिख सकते हैं हम लोग, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग एक बटा नौ को एक बटा तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, और इस पर पावर कितना हो जाएगा हम लोगों का ये छः, छः माने क्या होता है एक बटा छः। अब क्या होगा, दो से ये छः कट जाएगा यानी तीन हो गया। अब देखिए कितना हो गया हम लोगों का, ऊपर एक है, एक का घनमूल निकालेंगे तो एक ही होगा, तीन का घनमूल नहीं निकलेगा तो इसे तीन को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, तीन को लिख सकते हैं तीन घनमूल तीन, यानी घनमूल कितना लिख सकते हैं तीन। एक का घनमूल चाहे वर्गमूल चाहे वर्गमूल निकालेंगे तो क्या होता है हम लोग का एक ही होता है, यानी एक बटा में तीन एक घनमूल कितना आ गया हम लोग का तीन। ये क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर।
अब देखिए इसमें का लास्ट सवाल, लास्ट सवाल क्या हम लोगों का कि इसको हल करना है और हल करके जो लास्ट में आंसर आएगा वही क्या होगा हम लोगों का उत्तर होगा। तो ये क्या है हम लोग का दोस्तों देख लीजिए, यहाँ कुछ भी नहीं है तो दो है, दो लिखेंगे, यहाँ तो पाँच दिया है, यहाँ कितना है दस, तो दो पाँच दस का लस कितना हो जाएगा हम लोगों का, यानी एलसीएम कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। अब दो से दस में भाग देंगे तो कितना होगा हम लोग का पाँच, तो पाँच क्या होगा इसके पावर में लगेगा और ये दस क्या होगा यहाँ आगे लिखाएगा, यानी कितना हो जाएगा दस तीन पर पावर कितना हो जाएगा हम लोग का, दो से भाग दे देंगे दस में तो पाँच बार जाएगा, तीन पर पावर पाँच गुड़ते। अब ये कितना होगा हम लोग का, पाँच की जगह पर दस लिखाएगा, दस अंडर रूट में कितना हम लोगों का पाँच से भाग दे देंगे, पाँच से भाग देंगे दस में तो दो बार जाएगा, दो क्या होगा इसके ऊपर लग जाएगा, यानी बारह का स्क्वायर इंटू। अब कितना यहाँ तो दस ही है, यानी सेम सेम ये वैसा ही उतार देंगे। अब देखिए क्या है हम लोगों का कि सेम सेम ये कैसे उतार दिए हम लोग कि दस की जगह पर दस भी लिखते हम लोग तो क्या करते, दस से दस में भाग देते तो एक बार जाता है और इस पर चौवन पर पावर एक माने क्या होता है चौवन होगा। अब देखिए हम लोग का करणी का घात तो सेम हो गया, यानी एक लिख देंगे दस करणी में। अब ये क्या कर देंगे अंडर रूट का अंडर रूट में गुणा तीन पर पावर पाँच गुड़ते, ये क्या हो जाएगा बारह का स्क्वायर गुड़ते, ये कितना चौवन। क्या कर देंगे इसको पूरा तोड़ देंगे हम लोग। अब देखिए क्या कि ये तीन पर पावर पाँच घात है तो तीन पर पावर पाँच घात का मतलब क्या, तीन का पाँच बार गुणा, बारह का स्क्वायर माने क्या बारह का दो बार गुणा, चौवन का क्या कर दिए गुणनखंड कर दिए, यानी दो गुड़ते तीन गुड़ते तीन गुड़ते तीन, तितली के नतरी सताई दूना कितना होता है चौवन। अब क्या करेंगे फिर इसे क्या कर देंगे पूरा एकदम और फैक्टर बनाएंगे इसका एकदम छोटा सा छोटा, तो ये तो वैसा ही उतरा जाएगा, तीन गुड़ते तीन गुड़ते तीन गुड़ते पाँच बार उतरा गया ये। अब क्या है बारह का गुणनखंड क्या होता है हम लोगों का, तो तीन गुड़ते चार होता है, तो चार को क्या लिख देंगे दो गुड़ते दो, यानी बारह का गुणनखंड क्या कर दिए हम लोग तोड़ दिए पूरा एकदम। फिर बारह का तोड़ देंगे तो तीन गुड़ते दो गुड़ते दो, फिर ये क्या कर देंगे वैसे ही उतार देंगे, यानी दो दो गुड़ते क्या है दो गुड़ते तीन गुड़ते तीन गुड़ते तीन। अब देखिए कितना बार हो गया हम लोगों का, बारह का लिखे हैं तीन गुड़ते दो गुड़ते दो, चार तीन बारह होता है, फिर चार तीन बारह, ये वैसा ही उतरा गया। अब क्या होगा हम लोगों का कि गिन कर लिखेंगे, गिन कर लिखेंगे यानी तीन कितना बार है पाँच बार, छः बार, सात बार और सात तीन दस बार। तीन पर पावर क्या लगा देंगे दस, जितने बार आएगा उतना बार क्या लगाते हैं हम लोग पावर में लगा देते हैं। अब कितना है दो पर पावर कितना होगा, दो पाँच बार है, एक बार दो बार तीन बार चार बार पाँच बार, तो दो पर पावर कितना लगा देंगे पाँच बार। अब क्या कर देंगे ये घात रख देते हैं हम लोग करणी की घात इंटू में करके, दस पर पावर तीन पर पावर दस और इस पर घात कितना हम लोगों का एक बटा दस, फिर इंटू दो पर पावर कितना है पाँच और इस पर घात कितना है एक बटा दस, माने करणी का मान रख देते हैं हम लोग। दस रहता है तो एक बटा दस होता है, दो रहेगा तो कुछ भी नहीं रहेगा तो एक बटा दो होगा, तीन रहेगा तो एक बटा तीन। अब क्या होगा इस दस से दस ये कट जाएगा, तीन पर पावर एक मतलब क्या होता है तीन, गुणते ये क्या होगा हम लोग का पाँच से कट जाएगा, पाँच दूना के दस, दो पर पावर कितना हुआ हम लोग का एक बटा दो। एक बटा दो का मतलब क्या होता है, एक बटा दो का मान होता है करणी, यानी तीन करणी में कितना हो जाएगा दो। ये क्या हो गया हम लोगों का आंसर हो गया। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, इसे लाइक भी कर सकते हैं और दोस्तों को बता सकते हैं कि बहुत ही अच्छा पढ़ाया जाता है इस चैनल पे। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स, जय हिंद।